हलो फ्रेंट, विल्कम तु मैं चैनल एजुकेशन टेक आज की इस वीडियो लक्षर में हम लोग सीखने वाले हैं कि मुबाइल में डिलेट किये हुए फोटो को कैसे रिकवर कर सकते हैं यदि आप मुबाइल में दस्तल पुराना फोटो है और उसे आप मिस कर चुके हैं तो वो भी आप फोटो को रिकवर कर सकते हैं या आपके द्वरा किसी बाइज मिस्टेक से या आपके बच्चों के मिस्टेक से फोटो डिलेट हो जाती है तो वो भी आप इस method से recover कर सकते हैं तो चलिए इस वीडियो को start करते हैं इस वीडियो को start करने से पहले आपसे request है कि ज़रा इस channel को subscribe करें और इस bell icon के notification को भी दबालें ताकि मैं आपके लिए ऐसे ऐसे वीडियो बनाता रहूँ तो चलिए वीडियो को start करते हैं देखिए first of all आपको play store से एक app को install करना होगा वो जिसका नाम है disk digger देखिए यहाँ पर मैं disk digger खोल लिया हूँ और disk digger खोलने के बाद आपको यहाँ से start basic photo scan करना है ठीक है दोस्तों यहाँ से start basic photo scan पर करेंगे तो आपको यहाँ से photo जो है देखिए यहाँ पर zero file found लिख रहा है यह दिरे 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 पांच मिनाट तस मिनाट तक में आपका जितना भी mobile में photo होगा वो आपका यहाँ से recover होगा और यह recover के option पर आप यहाँ से click करके आप अपने photo को यहाँ से अपने import कर सकते हैं mobile में ठीक है देखिए दूसरा method जो है आपको यहाँ पर एक photo recovery है photo recovery के माद्यम से भी आप अपने photo को recover कर सकते हैं देखिए यहाँ पर जो है आपका दो photo method है जो कि यहाँ पर recovery method 1 और recovery method 2 यदि आपका recovery method 1 काम नहीं करता है तो आप recovery method 2 के थुरू जाकर आप photo को वहाँ से recover कर सकते हैं तो देखिए मैं यहाँ पर कर दिया हूँ और यहाँ से जदी आप यह start करेंगे तो आपका photo recover होना start हो जाएगा और recovery method 2 में भी यह option आप यहाँ से भी photo को recover कर सकते हैं तो देखिए मैं आपको यह करके दिखा देता हूँ देखिए यहाँ पर जो आपका photo है recover होना start हो चुका है ठीक हो दोस्तो देखिए यह आपको थोगा time लेगा 2 मिनट, 4 मिनट, 5 मिनट तक time लेगा और time लेने के बाद आपका यह जो 100% हो जाएगा आपका यहाँ पर photo display होने लगेगा और फिर उसके बाद आप इस photo को आप अपने gallery में import कर सकते हैं तो आप हमें comment करके बताएं कि आपको यह वीडियो कैसा लगा यदि वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करें comment करें और अपने दोस्तों में share करें ताकि मैं आपके लिए ऐसे वीडियो बनाता रहूँ तब चलिए इस वीडियो में इतना है तब तक लिए नमस्कार जय हैं